नमस्कार दोस्तों, मैं आपको इस वीडियो में कई जोन या डिविजन्स में अब्सेंट हो रहे कैंडिडेट्स का एक डेटाबेस दिखाने वाला हूँ। साथ ही इससे जुड़ी जो भी जानकारी मेरे पास है मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। यह वीडियो आप सभी स्टैंड बाई कैंडिडेट्स के लिए काफ़ी इन्फॉर्मेटिव और होपफुल साबित होने वाली है। सो प्लीज़ इस वीडियो को अंत तक देखें। मैंने अपने पिछले वीडियोज में कई सारे आरटीआई रिप्लाई दिखलाए हैं जिसमें नॉन टर्नअप कैंडिडेट्स की जानकारी दी गई थी। इस डेटाबेस में किसी भी आरटीआई रिप्लाई के माध्यम से, वेबसाइट के माध्यम से या किसी अदर सोर्स के माध्यम से मुझे जो भी जानकारी प्राप्त हुई है, जो कि एक स्टैंड बाई कैंडिडेट्स के लिए किसी भी तरीके से मददगार साबित हो सकती है, मैंने उन सभी डेटा को इस डेटाबेस में एक जगह एकत्रित करने की कोशिश की है। तो चलिए बिना देर किए हम सबसे पहले उस डेटाबेस को देखते हैं। आप यहाँ देख सकते हैं ये डेटाबेस जो मैंने बनाया है स्पेशली जूनियर इंजीनियर पोस्ट के लिए है और इसका टाइटल मैंने आरआरबी पैनल पोजीशन रखा है क्योंकि आरआरबी द्वारा जो मेन पैनल जारी किए गए हैं वो सभी डिवीजन्स में जितने भी रिसीव हुए हैं उसमें से कितने कैंडिडेट्स ज्वाइन कर चुके हैं और कितने कैंडिडेट्स अभी तक रिपोर्ट नहीं किए हैं, उन सभी की जानकारी इस डेटाबेस में है। इसलिए उस आरआरबी पैनल की पोजीशनिंग हम कह सकते हैं इसे, इस डेटाबेस को। तो इस प्रकार से मैंने इसका टाइटल आरआरबी पैनल पोजीशन रखा है। आप यहाँ देखिए, पहला डिवीज़न जिसकी जानकारी इस डेटाबेस में है वह दीनदयाल उपाध्याय डिवीज़न। इसमें टोटल हमने तीन कैटेगरी बनाई है, JE track machine, JE signal telecom, carriage wagon power वाली मैकेनिकल की, और JE पीवे bridge works and drawing civil department की। स्पेशली इसमें जेई ट्रैक मशीन डीडीयू डिवीजन के अंतर्गत नहीं, दीनदयाल उपाध्याय के एक अनदर यूनिट के अंतर्गत आती है। तो आप इसे जैसे भी समझ लीजिए। तो हम यहाँ देख रहे हैं कि ट्रैक मशीन में टोटल छियानवे कैंडिडेट्स को अपॉइंटमेंट लेटर भेजा गया था, जहाँ पे पंद्रह लोगों ने अभी तक रिपोर्ट नहीं किया है और ये आरटीआई के माध्यम से हमें रिप्लाई मिली थी। और यह जो आंकड़ा है ये दीनदयाल उपाध्याय डिवीज़न के वेबसाइट पर भी बाद में दे दी गई थी। और ये जो आप देख सकते हैं यहाँ पे इसकी जो डेट है बारह तारीख की है और बाकी जो अदर्स हैं उसकी तेरह तारीख की अक्टूबर की डेट है। तो मतलब तेरह अक्टूबर तक सेकेंड रिमाइंडर सभी का भेजा जा चुका था। इसका मतलब कह सकते हैं कि सेकेंड रिमाइंडर के बाद की इन्फॉर्मेशन ये है। तो थर्ड रिमाइंडर नवंबर या दिसंबर में उनको दिया गया होगा। तो आप मान के चल सकते हैं कि इसमें से जो कैंडिडेट आपको नॉट रिपोर्टेड दिख रहे हैं उसमें बहुत कम चांस है कि अब ये रिपोर्ट करेंगे, क्योंकि जिन्हें करना होता है फर्स्ट सेकेंड रिमाइंडर तक कर लेते हैं। तो यहाँ पे प्रोबेबिलिटी बहुत हाई है कि ये फाइनली हो सकता है कि रिपोर्ट ना ही करें, और यदि रिपोर्ट नहीं करेंगे तो यहाँ पे स्टैंड बाई कैंडिडेट्स के लिए एक बहुत अच्छा मौका हो सकता है। ऐसे ही जेई सिग्नल मैकेनिकल डिपार्टमेंट की बात करें, मैकेनिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स इलेक्ट्रिकल की बात कर ले हम, तो 28 में से टोटल दो लोग रिपोर्ट नहीं किए हैं और वहीं सिविल डिपार्टमेंट में 35 में से सात लोगों ने रिपोर्ट नहीं किया था। तो ये तो बात थी दीनदयाल उपाध्याय डिवीज़न के, जो कि उसके वेबसाइट पे दी गई थी ये जानकारी। तो ये बिल्कुल ऑफिशियल आंकड़ा है। अब हम देख लेते हैं झांसी डिवीज़न की। तो इसमें मैंने डिपार्टमेंट नहीं लिखा क्योंकि बहुत सारे डिपार्टमेंट की मिक्स थी, काफ़ी सारे हो जा रहे थे, इसलिए मैंने ब्रैकेट में इसके मिक्स कर दिया है। तो आप यहाँ देख सकते हैं कि डिफरेंट डिफरेंट पोस्ट को सबको इंक्लूड करके टोटल सत्तर लोगों को अपॉइंटमेंट लेटर भेजा गया था यहाँ से, और चौदह कैंडिडेट अभी तक रिपोर्ट नहीं किए हैं। और यह जानकारी भी झांसी डिवीज़न के वेबसाइट पे अवेलेबल थी, वहाँ से मैंने इसे कलेक्ट किया है। उसके बाद आप आगरा डिवीज़न का देख सकते हैं। आगरा डिवीज़न में आरटीआई के माध्यम से रिप्लाई आया था और ये शायद हमने आपको पिछले वीडियो में इसकी आरटीआई आरटीआई की कॉपी भी दिखलाई थी। तो जेई डीजल मैकेनिकल में टोटल 26 लोगों को बुलाया गया था आगरा डिवीज़न से, जिसमें चार लोगों ने रिपोर्ट नहीं किया है। इसी प्रकार से आप आगे देखें तो बीकानेर डिवीज़न की बात करें तो वहाँ भी ट्रैक मशीन में 20 में से दो लोगों ने रिपोर्ट नहीं किया और इसकी जानकारी हमें आरटीआई से प्राप्त हुई है। अब यहाँ पे आरआरबी सिकंदराबाद, इसके बारे में हम सभी जानते हैं, इसकी तो रिप्लेसमेंट पैनल भी आ चुकी है। तो ऑब्वियसली रिप्लेसमेंट पैनल आ चुकी है तो जितने लोगों की रिप्लेसमेंट पैनल आई है उतने लोग या तो रिपोर्ट नहीं किए होंगे या तो फिर रिपोर्ट करने के बाद उससे जो भी हो जॉब को लेफ्ट कर चुके होंगे, जैसे भी हो। ओवरऑल इसमें से नाइन लोग जो थे फाइनली एब्सेंट हो चुके थे, जिसकी वजह से उनका तो फाइनल रिप्लेसमेंट पैनल भी आ गया है, मतलब नौ स्टैंड बाय कैंडिडेट्स की इसमें फाइनल सिलेक्शन भी हो गई है। और ये टोटल आंकड़ा देखें तो जेई ट्रैक मशीन की बासठ सीट थी, बासठ में से दो का अपॉइंटमेंट लेटर भी भेजा ही नहीं गया था, मतलब साठ में से नौ लोगों का ये क्या कहते हैं नॉट रिपोर्टेड केस हम इस कह सकते हैं। और इसका, इसकी जानकारी हमें सिकंदराबाद के रिप्लेसमेंट पैनल से ही मिल जाती है। अब आप देख सकते हैं कि धनबाद डिवीज़न में junior engineer TRD TRS department, मतलब कि इलेक्ट्रिकल में टीआरडी और टीआरएस में सत्रह में से तीन लोग रिपोर्ट नहीं किए हैं और ये आरटीआई के माध्यम से इसका रिप्लाई आया था। उसी प्रकार से आरआरबी मुंबई में हम देख रहे हैं कि एसएनटी एंड टेलीकॉम में, मतलब कि इलेक्ट्रॉनिक्स डिपार्टमेंट में, इलेक्ट्रॉनिक्स का जो टेलीकॉम और एसएनटी डिपार्टमेंट है उसमें से कुल एक सौ सतहत्तर में से 19 अब्सेंट हैं। और ये जो 177 है आरआरबी मुंबई के जितने भी डिवीजन है लगभग सभी का आंकड़ा था, डिफरेंट डिफरेंट आंकड़ा एक आरटीआई रिप्लाई में आया था, सबको मैंने कलेक्ट करके जोड़ करके आपको यहाँ पे दे दिया है। तो आप एसएनटी का समझ लीजिए कि वहाँ की टोटल जो पोस्ट थी मुंबई की, सभी डिवीजन में जिस जहाँ जहाँ भी अलॉट अलॉट हुई होगी सबका डिफरेंट आंकड़ा ऐड करके दिया गया है। तो वहाँ हम पाते हैं क्या कि 177 में से 19 लोग एब्सेंट हैं और इसकी जानकारी आरटीआई के माध्यम से ही मिली। ऐसे ही आरआरबी मुंबई के ट्रैक मशीन पोस्ट के लिए 126 में से 11 लोग रिपोर्ट नहीं किए हैं।
दूसरी ओर हम यहाँ आरआरबी मालदा का है J T R D T R S G S, मतलब कि इलेक्ट्रिकल डिपार्टमेंट में आरआरबी मालदा के इलेक्ट्रिकल डिपार्टमेंट में 27 में से 4 लोग जॉब लेफ्ट कर रहे हैं। और यह जानकारी जो है वहाँ जो ट्रेनिंग कर रहे हैं उनके कंचनापाड़ा में एक ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट है, वहाँ पर जो लोग ट्रेनिंग कर रहे हैं उनके बीच से उनका 27 लोगों का ग्रुप था, उस 27 लोगों में से 4 लोग ऐसे हैं जो कि बीच में ट्रेनिंग करते हुए उस ट्रेनिंग को छोड़ करके चल जा रहे हैं। तो ये बाकी हमने जितनी भी इन्फॉर्मेशन आपको दी है सारी ऑफिशियल किसी आरटीआई वेबसाइट के माध्यम से थी, लेकिन यह जो है अनऑफिशियल है लेकिन 100% एक्यूरेट है। और आरआरबी मालदा में से 27 में से 4 लोग क्या है जॉब लेफ्ट करें, मतलब इन्होंने ट्रेनिंग स्टार्ट कर दी थी उसके बाद छोड़ रहे हैं। तो जैसे भी जिस रूप में किसी भी रूप में यदि स्टैंड बाई कैंडिडेट्स के लिए बेनिफिशियल कोई डेटा है, कोई आंकड़ा हमें मिलता है जो कंफर्म स्टैंड बाई कैंडिडेट्स को यूजफुल होगा, तो वो सभी हमने इस डेटाबेस में इंसर्ट करने की कोशिश की है। और तो इस प्रकार से देख सकते हैं। और एक आखिरी हुबली डिवीजन का हमारे पास आंकड़ा है जहाँ पे <clears throat> डिफरेंट डिफरेंट पोस्ट में टोटल 16 लोगों को बुलाया गया था और एक लोग कैंडिडेट जो है वहाँ पे रिपोर्ट अभी तक नहीं किए हैं। और ये भी इसकी जानकारी आरटीआई के थ्रू मिली थी छः ग्यारह, ये काफ़ी लेटेस्ट है, ग्यारह छः को आरटीआई रिप्लाई आया था। तो इसका भी आप कह सकते हैं कि एक जो एब्सेंट है, एब्सेंट होने की ही पूरी संभावना है। तो आप देख सकते हैं कि इस पूरे डेटाबेस में हमने जहाँ जहाँ से भी हमें इन्फॉर्मेशन मिली है जो स्टैंड बाई कैंडिडेट्स के लिए यूजफुल हो सकती है, सबको एक कलेक्ट करके एक जगह करने की कोशिश की है। और ये काफ़ी अभी बहुत छोटा आंकड़ा है, जैसे जैसे हमें जानकारी मिलती जाएगी, हमारे आरटीआई रिप्लाई आते होंगे या किसी भी अदर सोर्स से हमें जो भी जानकारी मिलेगी, हम इन सबों को इसमें अपडेट करते रहेंगे। और आपको यदि हमें लगेगा कि इतना सफिशिएंट नंबर ऑफ चेंजेज हुए हैं तो हम आपको फिर से इस डेटाबेस को पुनः दिखाने का काम करेंगे। हम यहाँ सबको सम करके जब देखते हैं तो हमें दिख रहा है कि टोटल छः सौ अंठानवे कैंडिडेट्स को अपॉइंटमेंट लेटर भेजा गया है, जिसकी जानकारी इस डेटाबेस में है। और उसमें से टोटल देखिए सम यहाँ पे कितना है 91, तो इक्यानवे कैंडिडेट टोटल छः सौ अंठानवे में से ऐसे हैं जो रिपोर्ट नहीं किए हैं। अगर हम इसे परसेंटेज में कन्वर्ट करते हैं तो ये लगभग कितना आंकड़ा आता है, ये तेरह परसेंट का आंकड़ा आता है। तो ओवरऑल सारे डिवीजन्स का कलेक्ट करके हमें जो आंकड़ा मिला है उसमें हम अभी ये कह सक रहे हैं कि 10 से 15 परसेंट के बीच ऐसे कैंडिडेट्स हैं जिन्होंने रिपोर्ट नहीं किया है। तो इस डेटाबेस के माध्यम से हमने एक छोटी सी कोशिश की है जिससे हम यह जान सके कि ओवरऑल जूनियर इंजीनियर पोस्ट के लिए कितने परसेंट स्टैंड बाय कैंडिडेट्स के लिए इनिशियल फेज में क्लियर होने के चांसेस बन रहे हैं। मेरा ये प्रयास आप लोगों के लिए मददगार साबित हो रहा है या नहीं, आप लोग अपनी प्रतिक्रिया कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें ताकि इससे हमें मोटिवेशन मिले और हम आपके लिए और ज़्यादा बेहतर कुछ कर सकें।
So please stay connected with us for further information. Okay, thank you.